तो फाइनली फ्रेंड जो आपका इंतज़ार था वो ख़त्म हो चुका है। Welcome to our channel. जी हाँ फ्रेंड्स, हम बात कर रहे हैं आपके भर्ती से रिलेटेड उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ मेडिकल प्लस ट्रेनिंग से रिलेटेड। क्या है पूरी इन्फॉर्मेशन हम इस वीडियो में जानेंगे। और देखिए फ्रेंड्स, जो शाम को नोटिस आई थी तो हमने आपको पूरी इन्फॉर्मेशन उससे रिलेटेड दे दिया था, कम्युनिटी बॉक्स में पोस्ट कर दिया था इस चैनल के थ्रू। अगर आप हमारे चैनल से जुड़े होंगे तो फ्रेंड्स आपने वो पोस्ट ज़रूर पढ़ा होगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, उसमें आपके ज़्यादातर यही कमेंट्स थे मोस्ट इम्पोर्टेंट गर्ल्स के कि इसमें लड़कियां जाएंगी या फिर नहीं जाएंगी फर्स्ट बैच में, अगर जाती हैं तो वो कौन सी गर्ल्स होंगी, ठीक है। तो इसमें आपको सारी इन्फॉर्मेशन दी जाएगी। और आ, आज मॉर्निंग से ये कमेंट्स आने लगे हैं कि क्या डीओबी यानी कि एज, जिनका भी एज अधिक है, क्या ओनली वो कैंडिडेट्स जाएंगे। तो मुझे ये बात तो समझ में नहीं आया, लेकिन फिर आपके कमेंट्स के थ्रू हमें पता चला कि आपने वीडियोज़ में अलग वीडियो में देखा, इसीलिए आपके ये कमेंट्स आ रहे थे। तो सारी बातें आपको इस वीडियो में बहुत ही अच्छे से आ, मैं प्रोवाइड करूँगी, ठीक है। तो आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है आपके मेडिकल प्लस ट्रेनिंग को लेकर, और कौन से कैंडिडेट जाएंगे आपको सिंपली इस वीडियो में बहुत ही अच्छे से पता चल जाएगा, ठीक है। और क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं ताकि आप उसे तैयार कर लीजिए, क्योंकि फ्रेंड्स देखिए डॉक्यूमेंट सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट है। और आपने अभी हाल ही में news देखा जो कि एक बड़े पद पे नियुक्त हो चुके थे और बस उनका जो जाति प्रमाण पत्र था उसे फर्जी पाया गया, तो उस पद से उन्हें हटा दिया गया। तो फिर मतलब सब कुछ तो बेकार हो गया ना। तो इसीलिए आप अपने डॉक्यूमेंट्स बहुत ही अच्छे से तैयार करिएगा। और ये आपका नोटिस है, अभी हम लिस्ट भी दिखाएंगे कि कौन से लिस्ट से कैंडिडेट जाएंगे, क्या है पूरी इन्फॉर्मेशन। और आपने ये लिस्ट तो अभी तक देख भी लिया होगा जिसमें चौदह हज़ार कैंडिडेट सिविल कैंडिडेट जाएंगे, ठीक है। और चिकित्सा जो आपका मेडिकल है, चरित्र सत्यापन है, वो सात को स्टार्ट हो गया है, सात सितंबर से स्टार्ट हो जाएगा। और ये अभी आपका फैक्स है ऑफिशियल, अभी आपको जानकारी नहीं दी गई है। लेकिन हाँ फ्रेंड्स देखिए फैक्स जो होता है वो चेंज होते रहते हैं, लेकिन ऑफिशियल का वेट करते हैं, ठीक है। और ये जो आपका जेटीसी है इसमें दस छः दस दो हज़ार बीस से स्टार्ट है और आरटीसी जो है तीन ग्यारह दो हज़ार बीस से प्रारंभ है। और इसमें लगभग चौदह हज़ार कैंडिडेट के बारे में इसमें पूरी इन्फॉर्मेशन दी गई है, ठीक है। तो ये तो आपको सिंपली पता है। अब चलिए हम जान लेते हैं कौन से कैंडिडेट जाएंगे, गर्ल्स कौन सी जाएंगी, जाएंगी या फिर नहीं जाएंगी। Let's start.
तो फ्रेंड्स अभी आप स्क्रीन पर एक लिस्ट देख रहे होंगे, ठीक है। तो सबसे पहले तो हम आपका एक डाउट्स क्लियर कर देते हैं, जैसे कि आपके बहुत सारे आज मॉर्निंग को कमेंट्स ये आया था कि क्या एज लिमिट यानी कि जिनका भी एज, जिनका भी आयु अधिक होगा, वरिष्ठता क्रम से मतलब वहाँ लगाया गया है कि जो भी वरिष्ठ मतलब कैंडिडेट्स होंगे वही जाएंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, ये बात कहीं भी इस पॉइंट पे हम बात नहीं कर सकते, क्योंकि अगर हम आर के विश्वकर्मा जी जब इंटरव्यू दिए थे, जब उन्होंने कहा था तो उन्होंने कहा था कि जनरल कैंडिडेट जाएंगे। जनरल कैंडिडेट्स यानी कि जो भी कैंडिडेट्स, वो चाहे आपकी किसी भी कैटेगरी से हो, ठीक है, लेकिन जनरल में काउंट किए गए हो वही कैंडिडेट्स जाएंगे। तो कहीं ना कहीं, ठीक है, कहीं ना कहीं हम इसी लिस्ट से जो है कैंडिडेट्स उठाए जाएंगे मेडिकल प्लस ट्रेनिंग के लिए फर्स्ट बैच में। और जो भी एज लिमिट को लेकर अभी ये बात चल रही है कि एज के अकॉर्डिंग बुलाए जाएंगे कैंडिडेट्स को, तो फ्रेंड्स ये बात सही नहीं लगती है, क्योंकि आर के विश्वकर्मा जी ने भी कहा था, तो हमें ये मानना नहीं चाहिए। हमें यही कहना चाहिए कि जो आपका, और कहना क्या, आप देख सकते हैं कल एक जैसे ही मतलब जो चौदह हज़ार कैंडिडेट्स हैं उनकी जो लिस्ट है वो कल आपकी वायरल हुई थी, ठीक है, जिसमें आपको सिंपली आपने देखा होगा combined list in ascending order of rank, उसमें भी साफ साफ ये लिखा है कि combined list in ascending order of rank के बेस पर कैंडिडेट्स को बुलाए जाएंगे। यानी फ्रेंड्स वही कैंडिडेट्स बुलाएंगे रैंक के आदेश के अनुसार जो पंजीकृत सूची बनाई गई है उसी सूची से कैंडिडेट्स चौदह हज़ार कैंडिडेट बुलाए गए हैं, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हैं merit list in ascending order of rank, और एक आपका है combined list in ascending order of roll number. तो रोल नंबर के अकॉर्डिंग तो बुलाए नहीं जा रहे हैं, ठीक है, रैंक के हिसाब से बुलाए जा रहे हैं। जो भी कैंडिडेट्स का जो वरिष्ठ यानी कि जिनका भी अंक ज़्यादा है, वो आप चाहे किसी भी कैटेगरी से आते हो तो वो सारे कैंडिडेट्स बुलाए जाएंगे, जिसमें गर्ल्स प्लस बॉयज आप दोनों होंगे, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, गर्ल्स तो होना चाहिए, वैसे तो कोई इंफॉर्मेशन नहीं आया है कि गर्ल्स या फिर बॉयज़, लेकिन हाँ अगर वरिष्ठता क्रम की बात कही गई है तो फ्रेंड्स उसमें गर्ल्स भी आ जाते हैं और आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है, आप सभी को भी फर्स्ट बैच में मौका दिया जाएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, अगर इस लिस्ट से बुलाते हैं तो इस लिस्ट में लगभग पंद्रह हज़ार प्लस कैंडिडेट्स हैं, जिसमें चौदह हज़ार कैंडिडेट को बुलाया जाएगा, ठीक है। और वन मिनट आप जैसे ही नीचे ड्रैग करेंगे चौदह हज़ार कैंडिडेट, अगर आप तो पेज नंबर 504 में लगभग चौदह हज़ार कैंडिडेट मिल जाएंगे इनको। और कहीं ना कहीं अगर हम इंटरव्यू के अकॉर्डिंग बात करें तो फ्रेंड्स इसी लिस्ट से कैंडिडेट को लिया जाएगा, ठीक है, जिसमें चौदह हज़ार कैंडिडेट यहाँ तक कंप्लीट हो जाते हैं। और फ्रेंड्स देखिए अगर आप चेक करना, और इसमें गर्ल्स प्लस बॉयज़ आप दोनों हैं, ठीक है, ओनली बॉयज़ नहीं है, इसमें गर्ल्स भी है और बॉयज़ भी हैं, और इसमें दोनों मतलब सारे कैटेगरी के कैंडिडेट्स हैं, ठीक है। अब नीचे जैसे ही आप ड्रैग करते हैं तो कम नंबर वाले भी आते हैं इसमें। तो अब आपके ये अगर डाउट होंगे कि इसमें तो कम नंबर वालों का भी है तो और हमारा इससे भी ज़्यादा है तो हमारा नहीं हो रहा है क्यों? तो देखिए फ्रेंड, जिनका भी कम नंबर है वो कहीं ना कहीं आरक्षण से रिलेटेड, ठीक है, या फिर फ्रीडम फाइटर, होमगार्ड, ठीक है, सैनिक, तो यही जो मतलब है उनका ही, उन कैंडिडेट्स का ही जो है कम नंबर इसमें आपको शो हो रहा होगा। तो इसको लेकर आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। और मोस्ट इम्पोर्टेंट, जो भी गर्ल्स बार बार कमेंट्स कर रही हैं कि कौन से कैंडिडेट जाएंगे, हमको मौका मिलेगा कि नहीं, तो देखिए आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। जितनी भी गर्ल्स हैं फर्स्ट एंड सेकेंड बैच में आपका मतलब कंप्लीट करा दिया जाएगा, तो आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है इसको लेकर। जो भी कैंडिडेट फर्स्ट बैच में जा रहे हैं उन्हें जाने दीजिए, ठीक है। बाकी अगर आप को परेशान नहीं होना है और अभी आपके पास मौका भी है तो आप नेक्स्ट एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं, प्रिपेयर प्रिपेयर कर सकते हैं लाइक UPSI, ठीक है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। और जो भी कैंडिडेट पीएससी के कैंडिडेट हैं तो आपको तो मतलब और भी लंबा अभी वेट करना पड़ सकता है। तो कहीं ना कहीं आपके सामने अभी एक अपॉर्चुनिटी है एसआई बनने का, तो आप इसका बेनिफिट ज़रूर उठा सकते हैं, क्योंकि फ्रेंड्स परेशान होने से कोई फ़ायदा भी नहीं है। और ये आपकी लिस्ट रही, अगर आप अपना नेम सर्च करना चाहते हैं तो आप अपना नेम भी सर्च करते आ, कर सकते हैं यहाँ से, जो भी आपका नाम है, ठीक है, तो आप यहाँ से सर्च कर सकते हैं और सिंपली आप पता कर सकते हैं कि आ, मतलब आपका इसके अंदर नेम आता है या फिर नहीं। बाकी फ्रेंड्स आई होप कि अभी आपके मन में कोई भी डाउट्स नहीं रहा होगा इस लिस्ट को लेकर, या फिर कौन से कैंडिडेट जाएंगे, क्या एज लिमिट के अकॉर्डिंग, तो एज लिमिट के अकॉर्डिंग तो नहीं जाएंगे क्योंकि आर के विश्वकर्मा जी ने खुद कहा था जनरल कैंडिडेट जाएंगे, जो भी जनरल कोटा में आते हैं। तो आई होप कि अब आपके मन में कोई भी डाउट्स नहीं रहा होगा। फिर भी अगर आपके कोई कमेंट्स हैं, अगर आपके कोई क्वेश्चंस हैं तो आप नीचे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स कर सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर हम वही बात करें डॉक्यूमेंट्स की, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, तो सबसे पहले अगर हम आपके एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स करें तो टेन प्लस टू यानी कि high school plus inter intermediate marksheet original plus आपको दो दो कॉपी करवा लेने होंगे। आपका एक आईडी चाहिए, वो चाहे आधार कार्ड हो, कुछ भी हो सकता है, आ, राशन कार्ड तो नहीं, आधार कार्ड या फिर आप अपना वोटर आईडी, ठीक है, कुछ भी ले सकते हैं, पासपोर्ट भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये होना चाहिए। उसके बाद से आपका जाति प्रमाण पत्र और कौन से मतलब ले जाएंगे, जितना भी कैंडिडेट मतलब जितना भी आपने डीबी जब डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन हुआ था, जो भी आपने डॉक्यूमेंट्स वहाँ दिया था, आपको सेम वही सारे डॉक्यूमेंट्स लेकर जाना है। बस यहाँ दो ऐड हो जाएगा। पहला तो आपका चरित्र प्रमाण पत्र जो कि आपको दो बनवाने होंगे, एक आपको अपने कॉलेज की तरफ से, यानी कि कहीं अगर आपने इंटर तक स्टडी किया है तो आप वहाँ से जाकर बनवा लीजिए, या फिर अगर आपने ग्रेजुएशन भी कंप्लीट कर लिया है यानी कि अंतिम वर्ष का जो है आपको अपना करेक्टर सर्टिफिकेट बनवाना होगा। और एक जो है आपका करेक्टर सर्टिफिकेट मैंने प्रारूप भी प्रोवाइड कर दिया था आपको। बाकी अगर आपके पास प्रारूप नहीं है तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए, हम आपको वहाँ प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। प्रारूप आप सिंपली उसे कॉपी करके और जो भी आ, मतलब आपके गांव में आपके अपने घर वालों से नहीं, अगर आपके गांव में कोई व्यक्ति है तो आप उससे जो है उसे फिलअप करवा सकते हैं, सिग्नेचर करवा सकते हैं, बस यही लगेगा। इसके अलावा कुछ नहीं लगने वाला। आपका एक एफिडेविट एफिडेविट लगेगा जो कि आपके नज़दीकी मतलब कचहरी से जो है बन जाता है, लगभग सौ रुपये लगते हैं, ठीक है, सिंपली बन जाएगा। आप जाकर कह देना कि मेडिकल के लिए बनवाना है, वो बनाकर दे देंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। तो यही आपके सारे डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, इससे बाहर एक भी डॉक्यूमेंट्स नहीं लगेंगे। तो I hope कि अभी आपके मन में कोई भी डाउट्स नहीं रहा होगा। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। Thanks for watching, take care.